इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CLASS 12th की एक्सरसाइज 5.3 का क्वेश्चन नंबर 1। तो क्वेश्चन है, हमें डिफरेंशिएशन निकालना है two x plus three y is equals to sine x. तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो है, इन दोनों में स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन लगा देंगे। तो डिफरेंशिएटिंग बोथ द साइड्स। तो सबसे पहले देखो 2 तो हमने बाहर लिख लिया, तो d over d x of x, ठीक है, एक्स का डेरिवेटिव यानी फर्स्ट टर्म हमने ऐसे ही लिख दिया, प्लस 3 को हमने बाहर ले लिया, d over d x of y, तो हमने यहाँ पे लिख दिया वाई, 3 हम बाहर ले चुके हैं, is equals to, अब राइट हैंड साइड में भी यही करना है, तो d over d x of sine x, हमने d over d x of sine x लिख दिया। स्टूडेंट्स 2 से हमें कुछ नहीं करना है, तो 2 तो बाहर है, तो 2 हमने यहाँ लिख दिया। एक्स का derivative with respect to x कितना होता है, 1 होता है, तो मल्टीप्लाई बाई 1 प्लस 3 हमने एज इट इज लिख दिया। वाई का derivative with respect to x, तो देखो यहाँ पे क्या है, फंक्शन है, यानी वाई तो फंक्शन ही है, तो ये क्या हो जाएगा, सिर्फ d y over d x, क्या हो जाएगा, d y over d x is equals to sine x का डिफरेंशिएशन, साइन एक्स का differentiation with respect to x क्या होता है, साइन एक्स का कॉस एक्स, तो ये हो गया हमारा कॉस एक्स। तो देखो 2 मल्टीप्लाई बाई 1 तो 2 ही रहता है, तो देखो ध्यान से देखेंगे 3 d y over d x is equals to cos x. अब देखो यहाँ पे जो 2 है ये कैसा है मेरा, पॉजिटिव का है, तो राइट हैंड साइड में अगर मैं ले जाऊंगा तो ये किसका हो जाएगा, नेगेटिव का 2 हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स आगे देखते हैं, तो d y over d x is equals to cos x minus two, तो यहाँ पे देखो 3 है, 3 किस में है, मल्टीप्लाई में है, तो 3 किस में चला जाएगा, डिवाइड में, तो अपॉन 3, तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में।